आज हम बनाने जा रहे हैं bhagar की खिचड़ी, या आप इसे उपमा भी बोल सकते हैं। कुछ जगहों पे इसे sama ke chawal बोलते हैं, इंग्लिश में इसे बार्नयार्ड मिलेट्स बोलते हैं। ये काफ़ी हेल्दी होता है। तो चलिए इसे हम थोड़ा पास से देखते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने एक कप भागर लिया है और ये इस तरीके से दिखता है। महाराष्ट्र में इसे भागर बोलते हैं। तो सिंपली जैसे आप नॉर्मल राइस को वॉश करते हैं उस तरीके से आपको इसे वॉश कर लेना है। मैं एक कप पानी डाल दिया है हमने और इसे मिक्स करके एक मिनट के लिए रख देंगे और फिर इसे वॉश करके हम यूज़ करेंगे। लोग इसे व्रत में खाते हैं, तो आप अपने हिसाब से इसे बनाइएगा। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और फिर इसमें हमने डाल दिया है जीरा, एक मिर्ची और एक छोटा सा जिंजर का टुकड़ा, और फिर डाल देंगे हम इसमें एक कटा हुआ आलू और इसे हम एक से दो मिनट तक ऐसे मीडियम फ्लेम पे इसे कुक कर लेंगे। तो इसे दो मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे ढक करके रख देंगे। दो मिनट बाद इसे हमने ओपन किया है तो ये देखिए आलू जो है वो गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे एक कप कटा हुआ कैरेट। भागर हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें। इसका बेस्ट पार्ट ये है कि ये हार्डली दो से तीन मिनट में बन करके तैयार हो जाता है। तो ये देखिए अभी हम इसमें भागर डाल देंगे। यहाँ पे मुझे घी डालना था बट मैंने गलती से रिफाइंड ऑयल यूज़ कर लिया है। तो आप इसे देसी घी में बनाएं, इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। इसे फास्ट में खाया जाता है, तो जो चीज़ें आप फास्ट में खाते हो वो सारी चीज़ें आप इसमें ऐड कर सकते हैं। लाइक आप इसमें पीनट डाल सकते हैं, मखाना डाल सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसको हम स्लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो गए हैं इसे रोस्ट होते हुए और ये काफ़ी अच्छी तरीके से रोस्ट हो चुका है। बीच में आपको इसे ऐसे चलाते रहना है। अब इसमें हम एक कप पानी डाल देंगे। एक कप हमने भागर लिया था, एक कप पानी डालेंगे। पानी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, वरना ये खिले खिले नहीं बनेंगे। तो पानी आपको बहुत ही केयरफुली डालना है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच नमक। नमक एज़ पर टेस्ट डालना है आपको। और इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक देंगे स्लो फ्लेम पे। तो ये देखिए पाँच मिनट बाद हमने इसे ओपन किया है और ये कुक हो चुका है। इसमें से काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। तो आप लोग ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा।
आप इसे ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी इसे आप बना करके खा सकते हैं। अब इसमें हम कोरिएंडर लीव्स डाल देंगे, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो आप इसमें ढेर सारा कोरिएंडर लीव्स डालें और बस इसे डालने के बाद इसे मिक्स कर देना है आपको। और फिर इसके बाद ये सर्व करने के लिए तैयार है। तो ये देखिए, अब इसे हम सर्व करेंगे। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई। पसंद आई हो तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching.